जब भी हम छुट्टियों में किसी शांत जगह में जाने की योजना बना रहे होते हैं तो राजस्थान की भूमि के बारे में हमें जरूर सोचना चाहिए। राजस्थान का वातावरण बेहद शांत देखने को मिलता है। राजस्थान भारत का एक बहुत ही खास पर्यटन राज्य है, जो हर साल अपने आकर्षक पर्यटन स्थलों की वजह से दुनिया भर में लोकप्रिय है। आज भी राजस्थान की संस्कृति की दुनिया भर में मिसाल दी जाती है। तो आइए जानते हैं राजस्थान के शहरों के बारे में कुछ रोचक बातें। आपको जानकारी दे उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसी ही रोचक जानकारी आपको हमारी वीडियो के माध्यम से मिलती रहे। तो चलिए अब शुरू करते हैं। नंबर एक, पिंक सिटी jaipur। ये जगह राजस्थान राज्य में स्थित है। jaipur इस खूबसूरत राज्य यानी राजस्थान की राजधानी है। ये जगह राजस्थान की सबसे ऊंची जगहों में से एक है। राजस्थान की ये जगह सबसे पुरानी है, जो आज भी अपनी सुंदरता पूरे jaipur में बिखेर दी है। जो भी लोग पिंक सिटी घूमने के लिए आते हैं, उनके लिए ये टूर बहुत ही यादगार बन जाता है। नंबर दो, जैसलमेर। द गोल्डन सिटी के नाम से मशहूर जैसलमेर राजस्थान का एक ऐतिहासिक शहर है, जो राजस्थान के पश्चिमी दिशा में पाकिस्तान की बॉर्डर से सटा हुआ है। यहाँ की रेतीली पहाड़ियाँ, थार का रेगिस्तानी जैसलमेर की सुंदरता का प्रतीक है। जैसलमेर एक ऐसा शहर है जो इतिहास प्रेमियों को काफी आकर्षित करता है, क्योंकि यहाँ की संस्कृति, इतिहास और यहाँ भौगोलिक दृश्य दुनिया भर के पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करता है। नंबर तीन, अजमेर। अजमेर जिला राजस्थान के मध्य में स्थित होने के कारण इसे राजस्थान का दिल भी कहा जाता है। अजमेर पूरे भारत का एकमात्र ऐसा शहर है जिसे अपनी पवित्रता के कारण भारत का मक्का कहा जाता है। अजमेर पूरी दुनिया में अपने विशाल किलों, महलों और धार्मिक स्थल के लिए जाना जाता है। नंबर चार, chitorgarh। महाराणा प्रताप की भूमि कहे जाने वाले chitorgarh दुर्ग पर पर्यटकों को मंत्रमुग्ध करने वाले कई स्मारक बने हुए हैं। आपने रानी पद्मावती के बारे में तो सुना ही होगा, वह इसी chitorgarh की महारानी थी। वर्तमान में इस स्थान पर हर वर्ष मार्च महीने में जौहर मेला का आयोजन किया जाता है। यहाँ पर रानी पद्मावती का भव्य महल भी स्थित है। नंबर पाँच, माउंट आबू। माउंट आबू अपने शानदार इतिहास, प्राचीन पुरातात्विक स्थल और अद्भुत मौसम के कारण यह राजस्थान का अत्यंत लोकप्रिय टूरिस्ट प्लेस है। अधिकांश गर्मियों में और मानसून के दौरान यहाँ हर साल लाखों की तादाद में पर्यटक घूमने के लिए आते हैं। पिछले कुछ दशकों में यह हिल स्टेशन गर्मियों और हनीमून के लिए फेमस टूरिस्ट स्पॉट के रूप में उभरा है। नंबर छह, बीकानेर। बीकानेर राजस्थान राज्य का एक बहुत ही प्रमुख पर्यटन स्थल है। यह शहर अपनी स्वादिष्ट मिठाइयों और स्नैक्स के लिए काफी प्रसिद्ध है। अगर आप राजस्थान राज्य में घूमने के लिए आते हैं तो आपको एक बार बीकानेर में स्थित किलों को देखने और यहाँ के स्वादिष्ट भोजन का स्वाद चखने के लिए जरूर आना चाहिए। इसके साथ ही बीकानेर में आयोजित विभिन्न मेले भी हर साल भारी संख्या में पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। नंबर सात, उदयपुर। उदयपुर राजस्थान में घूमने के लिए सबसे अच्छे शहरों में से एक है, जो अपने सामान्य महलों, झीलों के लिए जाना जाता है। यह शहर कभी मेवाड़ के सिसोदिया राजपूतों की राजधानी था और अपने खूबसूरत महलों की वजह से काफी फेमस है। यहाँ उस समय कई खूबसूरत महल थे, जिसमें से ज्यादातर को होटलों में बदल दिया गया है। अगर आप राजस्थान की यात्रा करने की योजना बना रहे हैं तो आपको अपनी लिस्ट में उदयपुर को भी शामिल करना चाहिए। नंबर आठ, पुष्कर। जब राजस्थान के प्रमुख पर्यटक और धार्मिक स्थलों की बात होती है तो पुष्कर कैसे पीछे रह सकता है। बता दें कि राजस्थान के अजमेर जिले में पवित्र पुष्कर शहर को भारत में तीर्थ स्थलों का राजा कहा जाता है। यह शहर पुष्कर झील के तट पर स्थित है, जिसके बारे में कहा जाता है कि यह भगवान शिव के आंसुओं से बनी है। पुष्कर का सबसे शानदार आकर्षण वार्षिक ऊंट मेला है, जो पांच दिवसीय होता है। नंबर नौ, माधोपुर। सवाई माधोपुर राजस्थान की सबसे खास जगहों में से एक है, जिसको कछवाहा राजपूतों के महाराजा सवाई माधो सिंह ने बनवाया था। यहाँ स्थित रणथंभौर किला और रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान ने इसको राजस्थान का एक प्रमुख पर्यटन स्थल बना दिया है। अगर आप राजस्थान यात्रा करने की योजना बना रहे हैं तो आपको यहाँ के रणथंभौर किले को अपनी लिस्ट में शामिल जरूर करना चाहिए, जो यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल का एक हिस्सा है। नंबर 10 के बारे में जाने उससे पहले आप वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दें। नंबर 10 पे जो शहर आता है उसका नाम है जोधपुर। जोधपुर राजस्थान का एक प्रमुख पर्यटन आकर्षक स्थल है। इसके साथ ही यह राज्य का दूसरा सबसे बड़ा शहर और दूसरा सबसे ज्यादा आबादी वाला शहर भी है। पूरे साल यहाँ एक उज्जवल धूप का मौसम होने की वजह से जोधपुर को सन सिटी भी कहते हैं। राजस्थान राज्य का एक प्रमुख पर्यटन शहर होने के साथ इसको रणनीतिक रूप से पश्चिमी राजस्थान का सबसे प्रमुख शहर भी माना जाता है, क्योंकि यह भारत पाकिस्तान की सीमा से सिर्फ 250 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। राजस्थान के 10 सबसे अच्छे शहरों के बारे में यह जानकारी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ में ये भी बताएं कि आप कौन से शहर में घूमना पसंद करेंगे।